Hello friends, welcome back to my YouTube channel Aanand career institute. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे enthalpy क्या है, enthalpy की डेफिनेशन और पूरा हम व्यंजक डिस्कस करेंगे। गाइस मैंने प्रीवियस वीडियोस में enthalpy ऊष्मागतिकी के जो आगे के चैप्टर हैं, ऊष्मागतिकी क्या है, thermodynamics क्या है, basic concept of thermodynamic, limitation of thermodynamic और आंतरिक ऊर्जा, इंटरनल एनर्जी क्या है, first law of thermodynamics या डिस्कस कर चुका है। अगर आपको क्लियर नहीं है तो आप मेरी वीडियो के प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं। मैंने BSc second year physical chemistry नाम से प्लेलिस्ट अरेंज करके रखा हुआ है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं enthalpy. Enthalpy क्या है गाइस? किसी भी जो सिस्टम है उसकी स्थिर दाब पर किसी तंत्र में जितनी भी प्रकार की ऊर्जाएं निहित होती है, अंतर्निहित ऊर्जा या संपूर्ण ऊर्जा की जो मात्रा होती है उसे ही हम enthalpy कहते हैं, वह enthalpy कहलाती है। इसे हम इस प्रकार से भी बोल सकते हैं, स्थिर दाब पर किसी तंत्र या सिस्टम की enthalpy उसमें उपस्थित कुल ऊर्जा की मात्रा होती है। इसे हम एच से प्रदर्शित करते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने मान लिया है हमारा कोई गोल्ड डिस्क वाला सिस्टम है जो बहुत सारे पार्टिकलों से मिलकर बना हुआ है। तो गाइस इन पार्टिकलों की जो एनर्जी है, अलग-अलग पार्टिकलों की अलग-अलग एनर्जी है, तो इन संपूर्ण पार्टिकल की जो एनर्जी है इसे हम आंतरिक ऊर्जा कहते हैं। हम आंतरिक ऊर्जा और enthalpy में बहुत कंफ्यूज होते हैं गाइस, इसलिए इसे बहुत ही अच्छे से समझिएगा। और enthalpy और आंतरिक ऊर्जा में संबंध स्थापित करने के लिए भी एग्जाम में पूछा जाता है, अंतर भी पूछा जाता है, जो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो जो सिस्टम है इसमें अलग-अलग पार्टिकल की अलग-अलग एनर्जी है और किसी भी सिस्टम में उपस्थित मॉलिक्यूल्स की संपूर्ण जो एनर्जी होती है उस एनर्जी को हम आंतरिक ऊर्जा कहते हैं, इंटरनल एनर्जी कहते हैं। और enthalpy क्या होता है? किसी भी सिस्टम में उपस्थित संपूर्ण प्रकार की एनर्जी, जो कि इंटरनल एनर्जी, मॉलिक्यूल की एनर्जी और साथ ही साथ इसमें आंतरिक ऊर्जा भी होगी और जो प्रेशर और सिस्टम में जो प्रेशर और वॉल्यूम के कारण जो एनर्जी है वह भी इसमें ऐड होगी। अर्थात किसी भी सिस्टम में संपूर्ण में उपस्थित संपूर्ण प्रकार की एनर्जी की कुल मात्रा का जो योग होता है, कुल मात्रा जो होती है वह enthalpy कहलाती है, जिसमें आंतरिक ऊर्जा प्लस स्थिर दाब पर उस सिस्टम की जो वॉल्यूम की भी जो एनर्जी है, वॉल्यूम के कारण उसमें जो एनर्जी है वह एनर्जी भी इसमें कंटेंट होगी। इस प्रकार जो enthalpy होती है वह क्या होती है, आंतरिक ऊर्जा और स्थिर दाब पर वॉल्यूम की एनर्जी के इक्वल होता है।
यह है गाइस enthalpy की equation H is equal to E plus P V, या फिर हम जो इंटरनल एनर्जी है उसे यू से भी प्रदर्शित करते हैं और enthalpy को हम एच से प्रदर्शित करते हैं, heat content और जो हमारा प्रेशर पी और वॉल्यूम भी आयतन। तो जो हमारी enthalpy होती है वह किसी भी सिस्टम में उपस्थित enthalpy उस सिस्टम में उपस्थित कुल ऊर्जा की मात्रा होती है जो कि इंटरनल एनर्जी और स्थिर दाब पर वॉल्यूम की एनर्जी के बराबर होती है। तो यहाँ पे जो इक्वेशन है वह आप देख सकते हैं। इसे हम इस प्रकार से भी लिख, लिख सकते हैं, del H is equal to del U plus P del V। क्योंकि आपने देखा होगा कभी भी किसी भी बुक में जब भी enthalpy की बात होती है या कोई भी क्वेश्चन में हम enthalpy का यूज़ करते हैं तो हम डेल एच का यूज़ करते हैं, क्योंकि हम किसी भी सिस्टम की प्रॉपर enthalpy और प्रॉपर इंटरनल एनर्जी नहीं बता सकते हैं, क्योंकि जो भी सिस्टम है वो बहुत सारे मॉलिक्यूल्स से मिलकर बने होते हैं और सभी मॉलिक्यूल्स की अलग अलग एनर्जी ज्ञात करना संभव नहीं है। इसलिए हम इसे डेल एच इसमें से परिवर्तन लिखते हैं, del H is equal to del U plus P del V। यह इक्वेशन enthalpy के इक्वेशन का, यह enthalpy का इक्वेशन है गाइस। अब हम देखते हैं इसका व्यंजक निगमित करना, कैसे इसका व्यंजक हम निगमित करते हैं। सो गाइस, हम मान लेते हैं हम किसी सिस्टम को क्यूपी एनर्जी देते हैं और उसमें परिवर्तन होता है जिसमें हम enthalpy परिवर्तन का हम व्यंजक निर्मित कर रहे हैं। तो वही हम जो करेंगे प्रोसेस वह हमने यहाँ पे लिख लिया है फर्स्ट कंडीशन में कि हमने माना है कि कोई प्रक्रम या प्रक्रिया है जिसके में परिवर्तन होता है, स्थिर दाब पर कराया जाता है, जो कि जो प्रक्रम है वह स्थिर दाब पर कराया जाता है। और इसमें हम क्या होता है, किसी भी सिस्टम को क्यूपी एनर्जी देते हैं, क्यू एनर्जी स्थिर दाब पर देते हैं, जिसके जो जिससे कि वह सिस्टम क्यूपी एनर्जी को अवशोषित करता है। अब कोई भी सिस्टम जो एनर्जी को अवशोषित करेगा तो साधारण सी बात है कि जो प्रारंभिक अवस्था में जो उसकी एनर्जी थी, अब हम उसे एनर्जी देते हैं, क्यूपी एनर्जी देते हैं, तो उसके मॉलिक्यूल्स उसको अवशोषित करके एक्टिवेट हो जाएंगे, एनर्जाइज हो जाएंगे और वह एक निश्चित समय के पश्चात अपनी अंतिम अवस्था में उसकी एनर्जी अधिक हो जाएगी और उसका जो वॉल्यूम है उसमें भी परिवर्तन आ जाएगा, तो जिससे उसके आयतन में भी परिवर्तन होगा और इंटरनल एनर्जी में भी परिवर्तन होगा। तो वही सब हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। माना कि प्रक्रम या परिवर्तन स्थिर दाब P पर कराया जाता है। माना कि इस परिवर्तन में तंत्र को क्यूपी क्यूपी मतलब स्थिर दाब पर क्यू एनर्जी ऊष्मा अवशोषित करता है, क्यू एनर्जी दी जाती है, जिससे कि सिस्टम जो है हमारा क्यू ऊष्मा अवशोषित करता है और अपनी प्रारंभिक अवस्था वन से अंतिम अवस्था सेकेंड टू पर पहुंच जाता है।
और इस परिवर्तन में तंत्र का आयतन V1 से V2 परिवर्तन होता है। उसमें साधारण सी बात है, मॉलिक्यूल एक्टिवेट होंगे तो आयतन में भी परिवर्तन होगा। प्रारंभिक अवस्था में जो आयतन था वह परिवर्तित होकर अंतिम अवस्था में चला जाएगा तो परिवर्तन हो जाएगा। तो इस प्रकार जो परिवर्तन होता है, माना इस प्रक्रम में जो आयतन में वृद्धि हो रही है, परिवर्तन हो रहा है, वह डेल we है जो हमने मान लिया है। इसलिए गाइस हमारे जो आयतन में परिवर्तन है वह हमने इस प्रकार से लिख लिया है, V two minus V one is equal to del V। इसे हमने इक्वेशन फर्स्ट दे दिया है। अब चूंकि हमने स्थिर दाब पर कहा है कि किसी भी सिस्टम को हम स्थिर दाब पर ऊष्मा दे रहे हैं, तो स्थिर दाब के विरुद्ध ऊष्मा देने पर सिस्टम के मॉलिक्यूल, गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं उसका जब आयतन बढ़ेगा, आयतन में वृद्धि होगी तो दाब के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा सिस्टम को, तो एक तरह का कार्य हो रहा है। तो तंत्र द्वारा बाह्य दाब P के विरुद्ध कार्य करना पड़ रहा है, तो जो हमारा कार्य W है वह के, के, क्या हो जाएगा, जो स्थिर दाब पर हो रहा है इसलिए स्थिर दाब आ जाएगा, और आयतन में परिवर्तन हो रहा है इसलिए मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो कार्य क्या हो रहा है, दाब के विरुद्ध आयतन में परिवर्तन हो रहा है तो कार्य करना पड़ रहा है, तो हमारा जो कार्य आ जाएगा, कार्य W is equal to हो जाएगा P into del V। इसे हमने इक्वेशन सेकंड दे दी है। जब भी तंत्र ऊष्मा अवशोषित करता है तो आंतरिक ऊर्जा में भी परिवर्तन होता है, आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, क्योंकि कोई भी जो तंत्र है प्रारंभिक अवस्था में है उसके आंतरिक ऊर्जा क्या है, आंतरिक ऊर्जा किसी भी तंत्र में उपस्थित मॉलिक्यूल्स की सम जितनी भी प्रकार की एनर्जी है उन सभी एनर्जी का योग है। अगर आपको इंटरनल एनर्जी क्लियर नहीं है तो मैं आप मेरी वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रीवियस वीडियोस की लिंक दे रखी है। सो गाइस, आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा जब हम एनर्जी देंगे, तो माना प्रारंभिक अवस्था में अब हम परिवर्तन वृद्धि को देख ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं कि माना प्रारंभिक अवस्था में तंत्र की जो आंतरिक ऊर्जा है वह U1 है तथा अंतिम अवस्था में जो हमारी आंतरिक ऊर्जा की आंतरिक ऊर्जा है अंतिम अवस्था में वह U2 है। तो इसमें जो परिवर्तन होगा, इसलिए जो परिवर्तन होगा वह डेल यू जो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन है वह क्या हो जाएगा, U2 minus U one हो जाएगा। हमने इसे इक्वेशन थर्ड दे दी है। अब हमें पता है ऊष्मागतिकी का जो फर्स्ट नियम है वह क्या है। अगर आपको ऊष्मागतिकी का फर्स्ट नियम क्लियर नहीं है तो आप मेरी वीडियो के प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसकी लिंक दे रखी है। तो ऊष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है वह होता है Q is equal to del U plus del W। तो हमें जो इक्वेशन फोर हमने यहाँ पे से दे दिया है और इक्वेशन थ्री और सेकंड से जो हमने निकाली है डेल यू की वैल्यू, जो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन की वैल्यू है और जो किया गया कार्य है उसको निकाल रखा है, तो वह हम इसे इक्वेशन फोर में रख देंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, चूँकि del Q P is equal to हो जाएगा डेल यू की जगह, डेल यू जो है आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन है, तो वही हमने यहाँ पे किया है। U two minus U one हो जाएगा आंतरिक ऊर्जा, अंतिम अवस्था की आंतरिक ऊर्जा माइनस प्रारंभिक अवस्था की आंतरिक ऊर्जा, तो हमें आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन प्राप्त हो जाएगा। प्लस हमने यहाँ पे किया गया कार्य, जो प्रेशर के विरुद्ध वॉल्यूम में वृद्धि हुआ था, तो उसके विरुद्ध जो हमें कार्य करना पड़ा था, तो वॉल्यूम में जो परिवर्तन है उसे हम V two minus V one लिखते हैं, तो हमने यहाँ पे लिख लिया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन वन वाले को एक तरफ कर देते हैं और टू टू वाले को एक तरफ कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे सेपरेट कर लिया है U two plus P V two, इसका जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो पी वी टू हो जाएगा, और ये दोनों पॉजिटिव हैं इसलिए हमने U two plus P V two positive अलग सेपरेट कर लिया है। अब यहाँ पे माइनस यू वन बचा है और माइनस पी वी वन बचा है, अंदर मल्टीप्लाई जब पी का होगा तो, तो माइनस चिन्ह हमने कॉमन ले लिया है यहाँ पे और इन्हें सेपरेट कर दिया है U one plus P V one. अब चूँकि हमें पता है जो हमारा पी है, दाब है और वी है, अवस्था है वी, यह एक अवस्था वॉल्यूम है जो अवस्था फलन है, तथा यू भी एक अवस्था फलन है, जो हमारी इंटरनल एनर्जी है वह भी एक अवस्था फलन है। तो हमारी जो U प्लस पी वी इस इक्वेशन में जो यूज़ हो रहे हैं U प्लस पी वी, वह भी एक अवस्था फलन होगा क्योंकि यह दोनों अवस्था फलनों का योग है। तो इसी प्रकार जो हमारा enthalpy है वह भी एक अवस्था फलन होगा। तो जो हमारा enthalpy है वह एक अवस्था फलन है जो कि उस सिस्टम में उपस्थित संपूर्ण प्रकार की ऊर्जाओं के योग के बराबर होता है। यहाँ पे यह क्लियर हो गया, आंतरिक ऊर्जा और वॉल्यूम और प्रेशर की ऊर्जा के योग के बराबर होती है enthalpy. यही यहाँ पे बताना था enthalpy क्या है। सो, इस प्रकार हमारा जो फाइनल इक्वेशन आ जाएगा, enthalpy H is equal to heat content is equal to आंतरिक ऊर्जा इंटरनल एनर्जी प्लस प्रेशर और वॉल्यूम की एनर्जी। तो इस प्रकार जो हमारी enthalpy हो जाएगी, किसी भी सिस्टम में उपस्थित संपूर्ण प्रकार की जो एनर्जी होती है उस सिस्टम में उनकी जो मात्रा होती है वही enthalpy होती है। इसमें इंटरनल एनर्जी भी शामिल होती है गाइस, और स्थिर दाब पर जो वॉल्यूम की जो एनर्जी होती है वह भी शामिल होती है। तो यही है enthalpy का अभिष्ट व्यंजक। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching my whole video. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि, और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching my whole video.